Hello everyone, welcome to Ravi Aditi Classes. Friends, आज की इस वीडियो का टॉपिक रहेगा Monthly Current Affairs. तो मोस्ट अवेटेड वीडियो है, यहाँ पे काफ़ी सारे क्वेश्चंस फ्रेंड्स जो Monthly Current Affairs वाली पीडीएफ होती है वहाँ से देखे जाते हैं एग्जाम्स में। तो आज की इस वीडियो में हम हर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर करेंगे जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। स्टार्ट करते हैं आपके पहले क्वेश्चन से। देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, who has been appointed as the election commissioner in March 2024। तो यहाँ पे मार्च में किसे चुनाव आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है? तो फ्रेंड्स, यहाँ पे इलेक्शन कमिश्नर के रूप में अपॉइंट किया गया है इनमें से ज्ञानेश कुमार और सुखबीर सिंह संधू को। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है, सूटेबल बोथ। तो आप पिक्चर देख सकते हैं, ये हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं राजीव कुमार और इनके साथ ये हैं सुखबीर सिंह संधू और ये हैं ज्ञानेश कुमार। देखिए, बात करें इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की, तो इसको स्टैब्लिश किया गया है 25 जनवरी 1950 को। हेडक्वार्टर दिल्ली में लोकेटेड है और चीफ इलेक्शन कमिश्नर हमारे राजीव कुमार जी हैं। और याद रखें कि फर्स्ट इलेक्शन कमिश्नर कौन थे हमारे इंडिया के, ये थे सुकुमार सेन। तो जो इलेक्शन कमीशन होती है ये 3 मेंबर की कमेटी होती है जहाँ पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर होते हैं और साथ में इनके साथ इलेक्शन कमिश्नर होते हैं, राइट। चलिए अगला question, where has India's tallest weather tower been inaugurated? तो भारत का सबसे बड़ा मौसम टावर, सबसे ऊंचा मौसम टावर, इसका उद्घाटन फ्रेंड्स किया गया है भोपाल मध्य प्रदेश में। Right answer option number A है। इसके बारे में देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करेंगे। On March 13 union earth sciences minister Kiren Rijiju virtually inaugurated the country's tallest weather tower. तो यहाँ पर यूनियन अर्थ मिनिस्टर है हमारे किरण रिजिजू, इन्होंने इनॉग्रेट किया है वर्चुअली कंट्री का जो टॉलेस्ट यहाँ पे वेदर टावर है। कहाँ पर है ये? भोपाल मध्य प्रदेश में है। The location of cloud and timing of rain will be known 3 hours in advance. तो इसका मेन मकसद क्या है इस वेदर टावर का? तो यहाँ पे 3 घंटे पहले ही बादलों की लोकेशन और बरसने की टाइमिंग जो है ना वो पता चल जाएगी। और ये ओनली और लार्जेस्ट सेंटर है हमारे साउथ एशिया में। इसके साथ ध्यान रखिए, Indian Institute of Tropical Meteorology Pune will be its headquarter. तो इसका हेडक्वार्टर जो है कहाँ पर है? ये है पुणे में। नेक्स्ट देखिए फ्रेंड्स, आपका अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, what is India's rank in gender inequality index 2022 released by UNDP in March 2024। तो यहाँ पर मार्च 2024 में हाल ही में फ्रेंड्स यूएनडीपी ने जारी किया है जेंडर इनइक्वालिटी इंडेक्स। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत का रैंक क्या है। तो यहाँ पर इंडिया का जो रैंक है ये रहा है 108। टॉप 3 कंट्रीज़ की बात की जाए फ्रेंड्स जेंडर इनइक्वालिटी इंडेक्स में, तो डेनमार्क टॉप पोजीशन पे है, सेकेंड नॉर्वे और थर्ड है स्विट्ज़रलैंड। इस रिपोर्ट को कौन इशू करते हैं? तो अभी हमने डिस्कस किया फ्रेंड्स, इसको यूएनडीपी यानी कि यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा जारी किया जाता है।
आगे बढ़ेंगे, what is the rank of India in the human development index released by United Nations. तो रिपोर्ट की इशूअर यहाँ पे यूनाइटेड नेशन है, यहाँ ने, यहाँ पे इन्होंने ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स यानी कि मानव विकास सूचकांक को जारी किया है। आपको बताना है यहाँ पे इंडिया का रैंक क्या है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे बात की जाए इंडिया की रैंक की तो ये 134 रही है। इसके साथ देखिए टॉप थ्री कंट्रीज़ बात करी जाए तो स्विट्ज़रलैंड, नॉर्वे और आइसलैंड जो है टॉप थ्री कंट्रीज़ रही हैं इस रिपोर्ट में। इस रिपोर्ट को दिया जाता है by United Nation. United Nation की बात की जाए तो इसको 24 अक्टूबर 1945 को स्टैब्लिश किया गया है। हेडक्वार्टर इसका न्यूयॉर्क में लोकेटेड है। नेक्स्ट देखिए, in which state Shigmo Utsav has been celebrated. तो शिगमो उत्सव ये कहाँ पर मनाया जाता है, किस राज्य में मनाया जाता है? इसको गोवा में मनाया जाता है। Correct answer option number B है। आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से इस त्यौहार को मनाया जाता है। Next, who has become the youngest cricketer to win the Sir Richard Hadlee medal. Sir Richard Hadlee पदक जीतने वाले सबसे कम उम्र के क्रिकेटर यहाँ पर बन गए हैं फ्रेंड्स रचिन रविंद्र। ये न्यूजीलैंड से हैं, तो ये इन्होंने ये बन गए हैं यंगेस्ट क्रिकेटर जिन्होंने जीता है सर रिचर्ड हैडली मेडल को। नेक्स्ट देखिए, Mohammad Mustafa has been become the new prime minister of which country. तो मोहम्मद मुस्तफ़ा की बात की जाए फ्रेंड्स तो ये प्रधानमंत्री बन गए हैं पैलेस्टीन की। पैलेस्टीन की बात आई है, इसके बारे में देखिए ये कॉन्टिनेंट किस में है, एशिया में लोकेटेड है। इसका कैपिटल फ्रेंड्स यहाँ पे जेरूसलेम और रामल्ला है। रामल्ला इसका एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल है। प्रेसिडेंट यहाँ पे महमूद अब्बास हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where has world's first three D printed mosque been constructed. तो दुनिया का पहला थ्री डी प्रिंटेड मस्जिद का निर्माण कहाँ पे किया गया है? इसका निर्माण किया गया है सऊदी अरेबिया में। इसके बारे में जानते हैं। देखिए friends, a business woman named Wajnat Abdul Wahid paid tribute to her late husband by completing the construction of the world's first three D printed mosque in the Al Jawahra suburb of Jeddah, Saudi Arabia. तो सऊदी अरेबिया में बनाया गया है वर्ल्ड का पहला थ्री डी प्रिंटेड मॉस्क। और यहाँ पे देखिए एक लेडी हैं जिनका नाम है वजनत अब्दुल वहीद। इन्होंने अपने लेट हस्बैंड को की यहाँ पे श्रद्धांजलि दी है। मस्जिद का क्षेत्रफल अगर आपसे पूछा जाए तो ये है साठ हज़ार वर्ग foot. Next question, which country is at the top position in the F I H men's world ranking released by International Hockey Federation. तो अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ द्वारा एफ आई एच पुरुषों की वैश्विक रैंकिंग में किस कौन सा देश जो है शीर्ष स्थान पे है? तो यहाँ पे टॉप पोजीशन पे फ्रेंड्स है नीदरलैंड्स। बात कर लेते हैं यहाँ पे बाकी टॉप थ्री कंट्रीज़ की। तो नीदरलैंड फर्स्ट पोजीशन पे है, सेकंड बेल्जियम है और थर्ड जर्मनी है। इंडिया का पोजीशन यहाँ पे फोर्थ है और इस रिपोर्ट को दिया जाता है by International Hockey Federation. F I H women's world ranking में इंडिया की रैंक सिक्स्थ है। तो मेंस में फोर्थ है और वुमेंस में सिक्स्थ है।
अगला question, who has taken oath as the eleventh chief minister of Haryana in March 2024? तो फ्रेंड्स मार्च में हरियाणा के जो ग्यारहवें मुख्यमंत्री हैं ना, ये बन गए हैं नायब सैनी। आप ये क्वेश्चन को डबल स्टार मार्क कर लीजिए, वेरी इंपॉर्टेंट, ये है नायब सैनी जी। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, who has won the title of Santosh trophy 2023-24 for seventh time? सातवीं बार संतोष ट्रॉफी को यहाँ पर जीत लिया है सर्विसेज की टीम ने। संतोष ट्रॉफी की बात की जाए तो ये किस फील्ड में होता है? तो फ्रेंड्स संतोष ट्रॉफी को फुटबॉल में खेला जाता है। ये इवेंट को ऑर्गेनाइज़ किया गया था गोल्डन जुबली स्टेडियम अरुणाचल प्रदेश में। इसके साथ इसका ये सेवेंटी सेवेंथ एडिशन था। विनर रही है यहाँ पे सर्विसेज की टीम जो सातवीं बार जीती है और रनर अप गोवा रही है। नेक्स्ट देखिए, from which date citizenship amendment act came into force in India? तो भारत में नागरिकता संशोधन कानून ये लागू हुआ है फ्रेंड्स 11 मार्च 2024 से। जानते हैं क्या है ये सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट? तो देखिए फ्रेंड्स, इस सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के जारी होने से, इम्प्लीमेंट होने से क्या होता है, those people who came from the three neighbouring Muslim countries Pakistan, Bangladesh and Afghanistan and who came to India after being victims of some kind of torture till December 2014 will get Indian citizenship. तो यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, जो मुस्लिम कंट्रीज़ है हमारी नेबरिंग मुस्लिम कंट्रीज़ पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान, यहाँ पे रह रहे जो भी नॉन मुस्लिम माइनॉरिटी है जैसे कि हिंदू, सिख, बुद्धिस्ट, जैन, पारसी और क्रिश्चियन, तो इनको जो है यहाँ पे इंडिया के सिटीजनशिप देने की बात की गई है। ओके, तो फ्रेंड्स इसका जो डिटेल्ड वीडियो है ना हमारे चैनल में ऑलरेडी अपलोडेड है सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट का, तो अगर आपने देखा नहीं है उसको ज़रूर देख लीजिए क्योंकि इस टॉपिक से एग्जाम में क्वेश्चन आपकी डेफिनेटली देखा जा सकता है। चलिए आगे बढ़ेंगे। Who has won the title of B W F French Open men's double 2024? तो यहाँ पर B W F French Open men's double को जीता है फ्रेंड्स सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी ने। रनर अप कौन रहे हैं? यहाँ पे रनर अप रही हैं ली जे होए और यांगपो हुआन, ये चाइनीज़ तेपी से हैं। Next, who has been appointed as the chairman of National Scheduled Caste Commission? तो नेशनल शेड्यूल्ड कास्ट कमीशन यानी कि राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग, इसके अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है किशोर मकवाना को। अगला रहेगा, who is the author of the book named the conspiracy? The conspiracy इस बुक को लिखा गया है गोटबया राजपक्षा के द्वारा। ठीक है, गोटबया राजपक्षा हैं कौन? तो ये प्रीवियस प्रेसिडेंट हैं श्रीलंका के। ठीक है, इनके द्वारा द कॉन्स्पिरेसी बुक लिखी गई है। वेरी इंपॉर्टेंट, स्टार मार्क कर लीजिए। आगे बढ़ेंगे। India has conducted the first successful flight test of nuclear ballistic missile Agni five on March 11 2024। Who has developed it? तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, इंडिया ने जो है अपना फर्स्ट सक्सेसफुल फ्लाइट टेस्ट किया है न्यूक्लियर बैलिस्टिक मिसाइल का, जिसका नाम अग्नि फाइव है। तो इसको बताना है आपको कि डेवलप किसने किया है, तो इसको जो है बनाया गया है डीआरडीओ के द्वारा। वेरी इंपॉर्टेंट, अब बात डीआरडीओ की है तो इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। इसका फुल फॉर्म होता है defence research and development organisation. 1958 में स्टैब्लिश किया गया है, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है और चेयरमैन इसके समीर वी कामत हैं।
Next, who has become the new president of Federation of Indian Export Organisation? Friends, Federation of Indian Export Organisation, इसके जो प्रेसिडेंट है ना ये बन गए हैं अश्विनी कुमार। इस ऑर्गेनाइजेशन को स्टैब्लिश किया गया 1965 में और हेडक्वार्टर दिल्ली में लोकेटेड है। आगे बढ़ेंगे। In which city has Prime Minister Narendra Modi inaugurated India's first single pole expressway Dwarka Expressway? तो किस शहर में आपको बताना है कि भारत का पहला एकल खंभों वाला एक्सप्रेसवे जिसका नाम द्वारका एक्सप्रेसवे है, इसका उद्घाटन किया गया हमारे प्रधानमंत्री जी के द्वारा। इसका उद्घाटन किया गया है गुरुग्राम हरियाणा में। फ्रेंड्स, बात करें इस एक्सप्रेसवे के बारे में तो इसकी जो लंबाई है ना ये 18 किलोमीटर की है और ये एक 8 लेन का एक्सप्रेसवे है जो दिल्ली अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को गुरुग्राम बाईपास से जो है जोड़ता है। Next, in which state has Prime Minister Narendra Modi inaugurated the world's longest bi lane tunnel Sela tunnel? तो देखिए सेला टनल जो कि दुनिया का सबसे लंबा बाई लेन सुरंग है, इसका उद्घाटन हमारे प्रधानमंत्री जी के द्वारा किया गया है। कहाँ पर? राइट आंसर है फ्रेंड्स ईटानगर अरुणाचल प्रदेश में, ऑप्शन नंबर डी। ओके, देखिए इसके बारे में डिटेल में बात करें तो प्राइम मिनिस्टर ने इसका फाउंडेशन जो है ये रखा था सेला टनल का 2019 में। ये लॉन्गेस्ट बाई लेन टनल है पूरे वर्ल्ड में, जिसका एल्टीट्यूड जो है ना यहाँ पे, यानी इसकी ऊंचाई जो है ये 13,000 फीट है और इसमें 2 टनल्स हैं और एक लिंक रोड है। चलिए आगे बढ़ेंगे। Next question, who has won the best actor award at the ninety six Academy Awards? Academy Awards किसको कहते हैं? ऑस्कर अवार्ड्स को कहते हैं। ओके, तो नाइन्टी सिक्स एडिशन था ऑस्कर अवार्ड्स का और यहाँ पे बेस्ट एक्टर का जो खिताब है ना फ्रेंड्स ये जीता है सिलियन मर्फी ने। इसके साथ बेस्ट एक्ट्रेस किसने जीता? ये जीता है एमा स्टोन ने पुअर थिंग्स के लिए। बेस्ट डायरेक्टर जीता है यहाँ पे फ्रेंड्स क्रिस्टोफर नोलन ने ओपनहाइमर के लिए और बेस्ट पिक्चर जो है ये दिया गया है ओपनहाइमर को। अगला question, with which country will Indian Coast Guard conduct joint military exercise Sea Defenders 2024? तो सी डिफेंडर्स ये मार्च में ऑर्गेनाइज हो रहा है, तो इसको जो है इंडियन कोस्ट गार्ड जो है कंडक्ट कर रहा है with United States of America. Option number D correct answer है। आगे बढ़ेंगे, देखिए who has become the new president of Paralympic Committee of India? तो भारत की पैरालंपिक समिति की नई अध्यक्ष यहाँ पर बन गई हैं देवेंद्र झझरिया। नेक्स्ट रहेगा, in which state has Prime Minister Narendra Modi unveiled 125 feet high bronze statue, statue of bravery of Lachit Borphukan? तो यहाँ पे देखिए हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने बताना है आपको किस राज्य में लाचित बोरफुकन की 125 फीट ऊंची कांस्य की प्रतिमा जिसका नाम शौर्य की प्रतिमा रखा गया है, इसका अनावरण किया है। तो इसका अनावरण फ्रेंड्स किया गया है असम में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट याद रखिए, स्टैचू ऑफ ब्रेवरी है, ये कहाँ पर है? असम में है।
इसको जो है जोरहाट सिटी ऑफ असम में स्टैब्लिश किया गया है। देखिए फॉर्मर प्रेसिडेंट हमारे रामनाथ कोविंद जी ने इसका जो फाउंडेशन स्टोन है इसको ले किया था कब? फरवरी 2024 में। But this statue is 84 feet high and rest on a 41 feet pedestal. तो ये जो स्टैचू है ये जो है 84 फीट ऊंची है और 41 फीट की चौकी पर टिकी हुई है। आप पिक्चर यहाँ पे देख सकते हैं, ये है स्टैचू ऑफ ब्रेवरी। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट देखिए, who has been awarded the Erasmus Prize 2024 for highlighting the climate change crisis. तो जलवायु परिवर्तन संकट को उजागर करने के लिए इरास्मस पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? ये समित यहाँ पे फ्रेंड सम्मानित किया गया है अमिताभ घोष को। इनको ये अवार्ड क्यों दिया गया? देखिए Amitav Ghosh for his passionate contribution to the global crisis of climate change through writing and imagining the unimaginable. तो इन्होंने जो है अपने लेखन के माध्यम से जलवायु परिवर्तन के वैश्विक संकट को सामने लाने और अकल्पनीय की कल्पना विषय पर उनके भावुक योगदान देने के लिए इन्हें ये पुरस्कार से नवाजा गया। अगला question, which country has been honoured with measles and rubella champion award 2024? तो measles and rubella champion award 2024 दिया गया है इंडिया को। आगे बढ़ते हैं, in which state will India's first driverless metro train be launched? Very very important. देखिए ड्राइवरलेस मेट्रो ट्रेन ये हमारे इंडिया में पहली बार लॉन्च हो रहा है और इसको लॉन्च किया जा रहा है बेंगलुरु कर्नाटका में। Next question, in which state India's first AI teacher जिसका नाम आयरिस है has been launched with the help of Makers Lab edtech company. तो देखिए यहाँ पे आपको बताना है फ्रेंड्स, इंडिया का पहला एआई टीचर जिसका नाम आयरिस है इसको जो है मेकर्स लैब एडुटेक कंपनी के द्वारा लॉन्च किया गया है। तो इसको किस स्टेट में लॉन्च किया गया? इसको लॉन्च किया गया तिरुवनंतपुरम केरला में। पिक्चर देखिए, ये है Iris. Next question, Majuli mask and manuscript paintings have got GI tag status of which state? तो माजुली मुखौटे और पांडुलिपि पेंटिंग इसका जो जीआई टैग है ना ये दिया गया है असम को। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को, माजुली मुखौटे जो हैं पारंपरिक तकनीकों पर आधारित हाथ द्वारा बारीकी से तैयार किए गए मुखौटे हैं। मुखौटों में देवी देवताओं, राक्षसों, जीव जंतुओं और पक्षियों को चित्रित किया जाता है। और माजुली की जो पांडुलिपि पेंटिंग है ये धार्मिक कला का एक रूप है जो पूजा पर केंद्रित द्वीप की वैष्णव संस्कृति से निकटता से जुड़ी हुई है। Next, which country has become the thirty second member country of NATO in March? तो नाटो का थर्टी सेकेंड मेंबर यहाँ पे बन गया है फ्रेंड्स स्वीडन। नाटो की बात करें फ्रेंड्स तो इसका फुल फॉर्म पहले देखिए, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। इसको फोर्थ अप्रैल 1949 को स्टैब्लिश किया गया। थर्टी टू मेंबर कंट्रीज़ है यहाँ पे और जो थर्टी सेकेंड यानी कि रिसेंटली ज्वाइन किया है नाटो ये है स्वीडन। इसका हेडक्वार्टर ब्रुसेल्स बेल्जियम में है और इसके सेक्रेटरी जनरल जो हैं जेंस स्टोल्टनबर्ग हैं।
अगला, in which state has Prime Minister Narendra Modi inaugurated India's first under water metro service? तो अंडर वाटर मेट्रो सर्विस, इसके बारे में हम काफ़ी बार डिस्कस कर रहे हैं फ्रेंड्स। इसका जो है हाल ही में उद्घाटन कर दिया गया है। इसका उद्घाटन किया गया है कोलकाता वेस्ट बंगाल में। तो देखिए ये किस नदी के नीचे बना हुआ है, ये हुगली रिवर के नीचे बना हुआ है। देखिए Howrah metro station is the deepest metro station in India. तो डीपेस्ट मेट्रो स्टेशन अगर आपसे पूछा जाए तो ये हावड़ा मेट्रो स्टेशन है। ये 33 मीटर्स बिलो द सरफेस है, यानी कि ज़मीन से 33 मीटर्स के नीचे ये बना हुआ है। The metro will take 45 seconds to cover the distance of 520 metres under the Hooghly river. तो 45 सेकेंड्स में ये 520 मीटर को कवर करेगा। चलिए आगे बढ़ेंगे friends. Which has become the first country in the world to make abortion a constitutional right. तो गर्भपात को संवैधानिक अधिकार बनाने वाला दुनिया का पहला देश जो है यहाँ पर बन गया है फ्रांस। अगला question, who has become the winner of tenth edition of Pro Kabaddi League. तो प्रो कबड्डी लीग के दसवें संस्करण के विजेता यहाँ पे बन गए हैं पुनेरी पल्टन। प्रो कबड्डी लीग की बात की जाए तो इसका ये दसवां संस्करण था। पुनेरी पल्टन ने जीत हासिल की और यहाँ पे रनर अप रही है हरियाणा स्टीलर्स। देखिए next question, who has been awarded the Abel Prize 2024। तो 2024 में जो एबल प्राइज़ है ये दिया गया है इनमें से मिशेल टालाग्रैंड को। ओके, देखिए इसके बारे में एबल प्राइज़ किसके लिए दिया जाता है, ये नोबेल प्राइज़ होता है मैथमेटिक्स का आप कह सकते हैं, और ये दिया जाता है, ये अवार्ड दिया जाता है by French National Centre for Scientific Research यानी कि सी एन आर एस, इनके द्वारा एबल प्राइज़ को दिया जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये क्वेश्चन आ सकता है आपके एग्जाम में, तो इसको आप अच्छे से याद रखें। Next, who has become the new director general of Police Research and Development Bureau. तो पुलिस अनुसंधान व विकास ब्यूरो के जो नए महानिदेशक है फ्रेंड्स, ये बन गए हैं राजीव शर्मा। तो राजीव कुमार जो हैं ये रिप्लेस करेंगे किसको, बालाजी श्रीवास्तव को मार्च में। और इसके साथ Bureau of Police Research and Development की बात की जाए तो इसको 28 अगस्त 1970 को स्टैब्लिश किया गया, हेडक्वार्टर नई दिल्ली में स्थित है। Next, where has world's first Om shaped temple been inaugurated in March 2024। तो देखिए फ्रेंड्स, दुनिया का पहला ओम के आकार का मंदिर, इसका उद्घाटन किया गया है हाल ही में, और इसका उद्घाटन पाली राजस्थान में किया गया। आप देख सकते हैं ये पिक्चर में ये ओम शेप्ड यहाँ पे मंदिर है, ठीक है। Next, who has been appointed as the next president of Senegal in March 2024। तो मार्च 2024 में सेनेगल का अगला राष्ट्रपति जो है ना, ये नियुक्त किया गया है बसीरो डियामये को। बात करें सेनेगल की तो ये अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में आता है। इसका जो कैपिटल है ये डाकर है और यहाँ की currency western African C F A franc है।
नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, who has been appointed as the next ambassador of India to Myanmar in March 2024? तो म्यांमार में भारत का अगला राजदूत जो है ये नियुक्त किया गया है अभय ठाकुर को। म्यांमार की बात की जाए तो इसकी जो कैपिटल है ये नैपिडो है, इसकी करेंसी म्यांमार क्यात है। Next, in March 2024 the president of Ramakrishna Mission passed away at the age of 95. What was his name? तो friends, president of Ramakrishna Mission, इनका हाल ही में निधन हो गया है, आपको बताना है इनका नाम क्या है। तो फ्रेंड्स, इनका नाम है यहाँ पर स्वामी स्मरणानंद महाराज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has become the new brand ambassador of Ever Ready Industries India? इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स नीरज चोपड़ा। अगला, which app has been launched by Election Commission of India to monitor the election process? तो भारतीय चुनाव आयोग ने चुनाव प्रक्रिया की निगरानी के लिए कौन से ऐप को लॉन्च किया है? इन्होंने लॉन्च किया है सी विजिल ऐप को। आप पिक्चर देख सकते हैं, ये कुछ ऐसा दिखता है सी विजिल ऐप। तो ये करेगा क्या, इसके बारे में देखिए। तो सी विजिल ऐप जो है ना, ये जनता को फ़ोटो वीडियो के माध्यम से चुनाव आचार संहिता के उल्लंघन की रिपोर्ट करने की अनुमति देगा। और जो हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर है राजीव कुमार, इन्होंने अश्योर किया है कि 100 मिनट के भीतर जो है रिपोर्ट की कार्यवाही का आश्वासन किया जाएगा। Next, in which state Dol Jatra Mahotsav been celebrated? तो डोल जात्रा महोत्सव ये मनाया जाता है वेस्ट बंगाल में। देखिए फ्रेंड्स, वेस्ट बंगाल में सेलिब्रेट किया जाता है डोल उत्सव या फिर डोल जात्रा आप कह सकते हैं। इस ये क्या है, जस्ट होली की तरह फेस्टिवल ऑफ कलर्स है, marking the beginning of spring season. तो ये जो है वसंत के मौसम की शुरुआत को दर्शाता है। This festival is dedicated to Lord Krishna and Radha and is celebrated on the full moon day. तो इसको जो है पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है और यह त्यौहार जो है भगवान कृष्ण और राधा को समर्पित है। अगला, according to the report of Brand Finance 2024, which is the world strongest insurance brand? तो देखिए दुनिया का सबसे मजबूत बीमा ब्रांड जो है ना यहाँ पे ये Life Insurance Corporation of India है। Next, which state has topped in fourteen senior women's national championship? तो चौदहवें सीनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप में जो टॉप पोजीशन हासिल किया है ये हरियाणा ने हासिल किया है। एडिशन इसका फोर्टीन्थ है और ये इवेंट 23 मार्च को कंडक्ट किया गया था। कहाँ पर? Major Dhyanchand hockey stadium, Pimpri, Maharashtra में। विनर हरियाणा थी और रनर अप यहाँ पे महाराष्ट्र रही है। अगला question, Simon Harris has become the youngest prime minister of which country? तो यहाँ पे साइमन हैरिस फ्रेंड्स बन गए हैं युवा प्रधानमंत्री, यहाँ पे मतलब सबसे युवा प्रधानमंत्री आयरलैंड की। इनके बारे में देखिए तो साइमन हैरिस जो हैं इन्होंने बीट किया है previous record holder former prime minister Leo Varadkar का, जो कि 38 इयर्स के थे और जब वो प्राइम मिनिस्टर बने थे 2017 में, और ये 37 इयर्स में जो है यहाँ पर बन गए हैं प्राइम मिनिस्टर। आयरलैंड की बात की जाए तो ये कैपिटल इसका डुबलिन है, प्रेसिडेंट माइकल डी हिगिंस हैं और इसका करेंसी यूरो है।
आगे बढ़ेंगे, who has become the first person in the world to reach Nemo, the most remote point on earth. तो पृथ्वी के सबसे दूरस्थ बिंदु नेमो तक पहुँचने वाले दुनिया के पहले व्यक्ति यहाँ पे बन गए हैं क्रिस ब्राउन। ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट, इसको आप ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगला, Garuda Aerospace has launched border patrol surveillance drone in March 2024, what is its name? तो मार्च में गरुड़ एरोस्पेस ने सीमा गश्ती निगरानी ड्रोन लॉन्च किया है। आपको इस ड्रोन का नाम बताना है। इस ड्रोन का नाम फ्रेंड्स त्रिशूल रखा गया है। इसका यूज़ क्या होगा? तो देखिए बॉर्डर पेट्रोल सर्वेलेंस ड्रोन त्रिशूल जो है इसको यूज़ किया जाएगा मॉनिटर करने के लिए movement of people, natural disaster और एसेस ट्रैफिक। ठीक है, तो ये सब कामों के लिए इसको यूज़ किया जाएगा। गरुड़ा एरोस्पेस क्या है? ये एक ड्रोन स्टार्टअप कंपनी है जो कि 2015 में बनी है बाई अग्रीश्वर जयप्रकाश और इसका हेडक्वार्टर चेन्नई तमिलनाडु में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा friends, which court has declared Madrasa Education Act 2024 unconstitutional in March 2024? Right answer Allahabad High Court. इसके बारे में देखिए friends, the Allahabad High Court ruled that the act violates the principle of secularism as well as several articles of constitution including article 14, 21 and 21A. तो यहाँ पे ये कहता है कि ये यहाँ पे कुन कुछ आर्टिकल्स हैं जिसका यहाँ पे उल्लंघन किया गया है, इस वजह से इसे इन्होंने जो है यहाँ पर अनकॉन्स्टिट्यूशनल बताया है। Additionally the court found that act also violates section 22 of University Grants Commission Act of 1956। तो जो सेक्शन 22 है यूजीसी एक्ट 1956 का, वो उसको भी वायलेट करता है, इसीलिए इसे अनकॉन्स्टिट्यूशनल बताया गया है। Next, who has become the first Indian player to score 12,000 runs in T twenty match? देखिए फ्रेंड्स, टी ट्वेंटी मैच में 12,000 रन बनाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी यहाँ पे बन गए हैं विराट कोहली। बात करें इनके बारे में डिटेल में तो देखिए कोहली ने ये जो है अचीव किया था ओपनिंग मैच जो हुआ था आईपीएल का, चेन्नई सुपर किंग्स और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के बीच में, इसमें इन्होंने ये हासिल किया। ये कहाँ पे हुआ था ये मैच जो था, ये एम ए चिदम्बरम स्टेडियम में ऑर्गेनाइज़ किया गया था। तो Indian player who scored the second most runs in T twenty cricket कौन है? तो सेकेंड मोस्ट जिन्होंने जो यहाँ पर बनाया है मोस्ट रन्स, ये रोहित शर्मा है जिन्होंने 11,156 रन बनाए हैं और विराट कोहली ने 12,000 रन्स बनाए हैं। तो इस तरीके से ये फर्स्ट यानी कि मोस्ट रन्स बनाने वाले बन जाते हैं टी ट्वेंटी क्रिकेट में। Next, International Astronomical Union has named a asteroid after Indian scientist, what is its name? तो फ्रेंड्स, इन इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन ने जो है ना एक एस्ट्रॉइड का नाम एक इंडियन साइंटिस्ट के नाम पे रखा है। आपको इन साइंटिस्ट का नाम बताना है। तो इनका नाम है जयंत मूर्ति।
देखिए, International Astronomical Union has honoured Indian scientist Professor Jayant Murthy, जो कि बेंगलोर से हैं, by naming an asteroid after him. तो इन्होंने जो है एक एस्ट्रॉयड है जिसका नाम रखा है जयंती मूर्ति। अगला question, who has won the title of seventy first Miss World 2024? Friends, यहाँ पे seventy first Miss World 2024 का जो खिताब है ये जीता है क्रिस्टीना पिस्कोवा, जो कि सेज रिपब्लिक से हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको डबल स्टार मार्क कर लीजिए। इसके साथ इस प्रतियोगिता के बारे में बात की जाए तो देखिए seventy first Miss World pageant 2024 event 9 March को कंडक्ट किया गया था। कहाँ पर? मुंबई, महाराष्ट्र में। होस्ट कंट्री इस, इस साल जो है इंडिया थी। सेवेंटी फर्स्ट एडिशन था और इंडिया की तरफ से कौन रिप्रेजेंट कर रहा था? सिनी शेट्टी, जो कि Femina Miss India World 2022 है, ये इंडिया को रिप्रेजेंट कर रही थी। Next, which country has launched, यहाँ पे देखिए ये क्या है, Queqiao two relay satellite to support lunar mission. तो इसको जो है चाइना के द्वारा लॉन्च किया गया। देखिए, जब China National Space Administration will launch Queqiao two relay satellite into elliptical frozen orbit around the moon in March 2024 to support communication from the south side of moon. तो जो साउथ साइड है मून का, वहाँ से जो भी कम्युनिकेशन है उसको सपोर्ट देने के लिए उन्होंने इसे लॉन्च किया है। आगे बढ़ते हैं और फ्रेंड्स आगे जाने से पहले आपको मैं बताना चाहूँगी हमारे पेड पीडीएफ के वेबसाइट के बारे में। ये है W W W dot Ravi books P D F dot com. Friends, यहाँ पर आपको Ravi Sir की जीके और Current Affairs की जो पीडीएफ्स होती है ना, हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों में मिल जाएंगी। तो अगर आप चाहें इस वेबसाइट से जाके उसको बाय कर सकते हैं। और एक और इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है फ्रेंड्स आपके लिए, यहाँ पे जो Monthly Current Affairs होता है जनवरी का और फरवरी का, ये आपके लिए लॉन्च कर दिया गया है। यहाँ पे आपको जो टॉपिक वाइज क्वेश्चंस हैं मिल जाएंगे और हर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपके लिए यहाँ पे ऐड कर दिया गया है जो आपके अपकमिंग एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप इस पीडीएफ को बाय करना चाहते हैं, आप इस वेबसाइट से जाके उसे बाय कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आते हैं टॉपिक के ऊपर वापस। और आपका अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, who has been appointed as the new chairman of Surat Diamond Bourse? तो सूरत डायमंड बोर्स के नए अध्यक्ष यहाँ पे नियुक्त किए गए हैं गोविंद ढोलाकिया। गोविंद ढोलाकिया ने किसे रिप्लेस किया है? वल्लभ भाई पटेल को। और इसके साथ ध्यान रखिए फ्रेंड्स, जो सूरत डायमंड बोर्स है ना, ये इंडिया का जो है, इंडिया नहीं वर्ल्ड का जो है लार्जेस्ट ऑफिस बिल्डिंग है, जिसने सरपास कर दिया है अमेरिका के डिफेंस मिनिस्ट्री पेंटागन को। सबसे पहले, पहले जो है ये सबसे लार्जेस्ट ऑफिस बिल्डिंग हुआ करती थी, बट अब जो है सूरत डायमंड बोर्स ये लार्जेस्ट ऑफिस बिल्डिंग है पूरे वर्ल्ड की। Next, who has adopted the first global artificial intelligence resolution in March 2024? तो इसको अडॉप्ट किया गया है यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली के द्वारा। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को देखिए, United Nations General Assembly has unanimously adopted the first global resolution on AI to protect human rights, protect personal data and monitor AI for risk. तो देखिए, ह्यूमन राइट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए, पर्सनल डेटा को प्रोटेक्ट करने के लिए और इसके साथ मॉनिटर करने के लिए एआई की जो भी अगर रिस्क होती हैं, इसके लिए यूएनजीए ने इसे अडॉप्ट किया है।
अगला, who has become the new director general of National Investigation Agency? तो एन आई ए, इसके जो नए महानिदेशक है फ्रेंड्स ये बन गए हैं सदानंद वसंत। बात करें एन आई ए की तो इसको स्टैब्लिश किया गया थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2008 को और इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में लोकेटेड है। नेक्स्ट रहेगा who has become the managing director and chief executive officer of Indian Banks Association. तो इंडियन बैंक एसोसिएशन के M D C E O friends यहाँ पे बन गए हैं M V Rao. M V Rao ji हैं कौन, इनके बारे में देखिए तो एम वी राव ये सक्सीड करने वाले हैं अतुल कुमार गोयल को, जो ऑलरेडी मैनेजिंग डायरेक्टर और सी ई ओ रहे हैं पंजाब नेशनल बैंक के। इसके साथ आई बी ए की बात की जाए तो ये एसोसिएशन होता है बैंक्स का और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन का जो भी इंडिया में ऑपरेट हो रहे हैं उनका। इसको स्टैब्लिश किया गया था सितंबर 26, 1946 को, हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में है। आपका अगला क्वेश्चन फ्रेंड्स यहाँ पे रहता है, which young critic has been honoured with the twenty ninth Devi Shankar Awasthi Samman. तो उनतीसवें देवी शंकर अवस्थी सम्मान से यहाँ पे सम्मानित किया गया है निशांत को। यह अवार्ड इन्हें क्यों दिया गया है? तो देखिए, Nishant will be given this honour for his criticism book poetry path criticism. तो इस बुक के लिए इन्हें यह अवार्ड दिया गया है। डॉक्टर देवी शंकर अवस्थी अवार्ड है क्या? तो देखिए फ्रेंड्स, ये एक ऐसा अवार्ड है जो कि दिया जाता है युवा आलोचक को हिंदी आलोचना के विकास में उल्लेखनीय योगदान के लिए। इस पुरस्कार को देने की शुरुआत जो है 1995 में की गई थी। Next, the second edition of exercise I M T Trilet 2024 has been organised between India, Mozambique and which country? तो I am T ट्राइलेट इसको जो है कंडक्ट किया जा रहा है between India, Mozambique and Tanzania. तो I am T में आप देख सकते हैं इंडिया, मोजाम्बिक और तंजानिया। तो देखिए I am T ट्राइलेट जो है ये सेकेंड एडिशन होने वाला है इसका, जो ट्वेंटी फर्स्ट से ट्वेंटी नाइन मार्च को हुआ है। This year it is being organised at ports of Zanzibar in Tanzania and Maputo in Mozambique. तो जंजीबार के पोर्ट्स में और इसके साथ मापुतो जो कि मोजाम्बिक में है, यहाँ पे इसे कंडक्ट किया जाएगा। इंडिया की तरफ से रिप्रेजेंट कर रहा है I N S तीर और I N S Sujata. Next question, which operation has Indian government started in March 2024 to rescue Indian from Haiti? तो मार्च 2024 में भारतीय सरकार ने हैती से भारतीयों को बचाने के लिए किस ऑपरेशन को शुरू किया? इन्होंने शुरू किया है ऑपरेशन इंद्रावती। देखिए, भारत सरकार द्वारा हिंसाग्रस्त कैरेबियाई देश हैती में फंसे भारतीयों को पड़ोसी देश डोमिनिकन गणराज्य से स्थानांतरित करने के लिए ऑपरेशन इंद्रावती को शुरू किया है। Next, who has become the flag bearer of India in Paris Olympics 2024? तो पेरिस ओलंपिक्स 2024 में इंडिया की तरफ से फ्लैग बियरर कौन थे? ये थे शरद कमल। देखिए, खेल रत्न अवार्ड विनर हैं शरद कमल और इन्होंने कॉमनवेल्थ गेम्स जो है इसको भी दो बार जीता हुआ है। ये एक टेबल टेनिस प्लेयर हैं और ये जो है पेरिस ओलंपिक्स में फ्लैग बियरर थे इंडिया के। नेक्स्ट रहेगा, who has become the first foreign head of government to receive Bhutan's highest civilian honour the Order of Druk Gyalpo. तो the Order of Druk Gyalpo ये प्राप्त करने वाले पहले विदेशी शासन अध्यक्ष जो है यहाँ पे बन गए हैं नरेंद्र मोदी। तो देखिए friends, prime minister Narendra Modi जो है ये फर्स्ट फॉरेन लीडर बन गए हैं जिन्हें भूटान का हाईएस्ट सिविलियन ऑनर दिया गया है। This honour has been conferred by King Jigme Khesar Namgyel Wangchuck of Bhutan. अगला question, who has become the new president of Indian Steel Association? तो इंडियन स्टील एसोसिएशन के नए यहाँ पे प्रेसिडेंट नवीन जिंदल बन गए हैं। इंडियन स्टील एसोसिएशन को 2014 में स्टैब्लिश किया गया, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। और देखिए फ्रेंड्स, इंडिया में जो इंडियन जो क्रूड स्टील प्रोडक्शन है इसका 65% जो है इंडियन स्टील एसोसिएशन रिप्रेजेंट करता है। Next, World Happiness Report released by United Nations happiness report, which country has become the happiest country in 2024? तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए हाल ही में यूनाइटेड नेशन ने वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट को जारी किया है। तो आपको बताना है इसमें इंडिया का रैंक क्या है और इसके साथ कौन सी कंट्री जो है यहाँ पे टॉप पोजीशन पे है। तो यहाँ पे टॉप पोजीशन पे तो फिनलैंड है। तो टॉप थ्री कंट्रीज़ की बात करेंगे हम पहले। यहाँ पे देखिए फिनलैंड, डेनमार्क और आइसलैंड फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड पोजीशन पे हैं। यहाँ पे फिनलैंड जो है सातवीं बार लगातार हैप्पीएस्ट कंट्री के रिपोर्ट में, मतलब इस रिपोर्ट में आ रहा है। इसके साथ इंडिया फ्रेंड्स 126 रैंक पे है, लास्ट रैंक पे यहाँ पे अफगानिस्तान है। It also highlights the poor situation regarding life satisfaction among youth in some part of world. तो ये जो है विश्व के कुछ भागों में युवाओं के बीच जीवन संतुष्टि के बारे में ख़राब स्थिति को भी उजागर करता है। इंडिया का ध्यान आप रखिएगा, जो यहाँ पे रैंक है ये 126 है। Next, where is India's first Ayurvedic restaurant Soma launched in March 2024? तो इंडिया का पहला फ्रेंड्स आयुर्वेदिक रेस्टोरेंट है जिसका नाम सोमा है, इसको जो है नई दिल्ली में लॉन्च किया गया है। देखिए the Ayurvedic kitchen has been established at Maharshi Ayurveda Hospital Shalimar Bagh. तो इसको महर्षि आयुर्वेदा हॉस्पिटल शालीमार बाग में स्टैब्लिश किया गया है। ये इंडिया का पहला आयुर्वेदिक किचन है। Soma the Ayurvedic kitchen, food is prepared according to the health of visitors. तो जो भी विजिटर्स होते हैं उनके हेल्थ को कंसीडर करके यहाँ पे फूड को प्रिपेयर किया जाता है। Next, the tenth joint military exercise Lamitiye 2024 has been organised between India and which country? तो लैमितिये फ्रेंड्स इसका ये दसवां एडिशन है जो कि एक जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है बिटवीन इंडिया एंड सेशल्स। तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। देखिए इसको कंडक्ट किया गया है 18 से लेकर के 27 मार्च को, और यहाँ पे लैमितिये का मतलब क्या होता है, इसका मतलब फ्रेंडशिप होता है। Exercise Lamitiye includes Indian Gorkha Rifles and Seychelles Defence Force. तो इन दोनों इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। अगला question friends, who has become the new chairman of Prasar Bharati? तो प्रसार भारती के नए चेयरमैन नवनीत कुमार सहगल बने हैं। तो इन्होंने फ्रेंड्स रिप्लेस किया है प्रसार भारती के फॉर्मर चेयरमैन ए सूर्य प्रकाश को। प्रसार भारती क्या है, ये एक स्टैट्यूटरी ऑटोनोमस बॉडी है जो कि गवर्नमेंट ब्रॉडकास्टिंग सेंटर है हमारे कंट्री का। इसको नवंबर 23, 1997 को स्टैब्लिश किया गया है।
Next, who has become the national icon for person with disability of Election Commission of India in March 2024? तो मार्च में भारत निर्वाचन आयोग की राष्ट्रीय दिव्यांगजन आइकन कौन बनी है? ये बन गई है शीतल देवी। शीतल देवी कौन है फ्रेंड्स? ये इंडियन पैरा आर्चर हैं। आप देख सकते हैं ये शीतल देवी हैं। अगला रहेगा who has been honoured with Kalanidhi award for music in March. तो कलानिधि अवार्ड से सम्मानित किया गया है यहाँ पे टी एम कृष्णा को। तो टी एम कृष्णा को ये अवार्ड दिया गया है फ्रेंड्स इनके जो भी रिमार्केबल वर्क्स हैं म्यूज़िक के फील्ड में उसके लिए। फ्रेंड्स देख रहे हैं हर एक क्वेश्चन यहाँ पे आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट लिया गया है, काफ़ी सेलेक्टेड लिया गया है और साथ में आपको हम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी कवर करा रहे हैं। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है, हमारे एफर्ट्स अगर आपको अच्छे लग रहे हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करिएगा। और इसके साथ फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसे और भी अच्छे अच्छे कंटेंट आपको हमारे चैनल में मिलते रहेंगे। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। नेक्स्ट देखिए, who has been appointed as spokesperson of Government of India in March 2024। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की प्रवक्ता के रूप में यहाँ पे नियुक्त किया गया है फ्रेंड्स शेफाली बी शरण को। देखिए ये इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड किया गया कि इन्हें नियुक्त किया गया है by Ministry of Information and Broadcasting के द्वारा। और यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात यह है फ्रेंड्स कि 2014 के बाद शेफाली बी शरण जो है ना पीआईबी की प्रधान महानिदेशक बनने वाली पहली महिला ऑफिसर होंगी। नेक्स्ट रहेगा who has won the men single title in Indian Wells ATP Master 1000। तो यहाँ पे men single title Indian Wells ATP Master में जीता है कार्लोस अल्कराज ने, जो कि स्पेन से हैं। यहाँ पर देखिए इसको कहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया था फ्रेंड्स, ये इवेंट हुआ था कैलिफोर्निया यूनाइटेड स्टेट्स में। और वुमेन सिंगल टाइटल जो जीता है ना, ये जीता है ईगा स्वितेक ने। अगला रहेगा who has been appointed as next ambassador of India to Russia in March 2024। Bharat यहाँ पे रूस में भारत के अगले राजदूत के रूप में यहाँ पे नियुक्त किया गया है फ्रेंड्स विनय सक्सेना को। तो फ्रेंड्स विनय सक्सेना जो है करंटली एम्बेसडर हैं म्यांमार के और ये अपॉइंट किए गए हैं next ambassador of India to Russia. अगला question, which Malayalam poet has been selected for thirty third Saraswati Samman for his poetry collection Raudra Satvikam in March 2024। तो मलयालम पोएट है फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको बताना है नाम उनका जिन्हें थर्टी थर्ड सरस्वती सम्मान से नवाजा गया है इनकी पोएट्री कलेक्शन रौद्र सात्विकम के लिए, और इनका नाम है प्रभा वर्मा। देखिए this honour goes to the famous Malayalam poet Prabha Varma, his poetry collection Raudra Satvikam and will be given for contribution to literature during 2013 to 22। तो इनकी जो लिटरेचर के लिए कंट्रीब्यूशन है 2013 से लेकर के 2022 तक, इसके लिए भी इन्हें ये अवार्ड दिया जा रहा है। इसमें क्या दिया जाता है इस अवार्ड के तहत फ्रेंड्स, एक साइटेशन, इसके साथ सिंबल ऑफ माँ सरस्वती और 15 लाख रुपए दिए जाते हैं।
Next, which team has won the title of women's premier league 2024? Very important. देखिए फ्रेंड्स, आईपीएल का ये सेकेंड एडिशन था वुमेंस आईपीएल का और इसको जीता है रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर ने। इस इवेंट को ऑर्गेनाइज़ किया गया 23 फरवरी से लेकर के 17 मार्च तक और यहाँ पे विनर रही है रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर जिसकी कैप्टन स्मृति मंधाना है। रनर अप रही थी दिल्ली कैपिटल्स जिसकी कैप्टन मेग लेनिंग है और इसका ये सेकेंड एडिशन था जैसे मैंने आपको बताया। और वुमेन आईपीएल में टोटल कितनी यहाँ पे जो टीम्स है पार्टिसिपेट कर रही हैं, टोटल 5 टीम्स पार्टिसिपेट कर रही थीं। Next, who has been honoured with Chameli Devi Jain award in March 2024? तो चमेली देवी जैन पुरस्कार से यहाँ पे सम्मानित किया गया है फ्रेंड्स ग्रीष्मा कुथार और रितिका चोपड़ा को। बोथ ए एंड बी इसका राइट आंसर है। अगला question, where will India's first driverless metro station start? Bharat का पहला ड्राइवरलेस मेट्रो स्टेशन, इसका शुरुआत हुआ है बेंगलोर कर्नाटका में। अगला रहेगा, where has Indian navy established its first independent headquarter Nausena Bhavan? तो देखिए भारत नौ, भारतीय नौसेना ने अपना पहला स्वतंत्र मुख्यालय नौसेना भवन इसको स्थापित किया है कहाँ पर? न्यू दिल्ली में। अगला क्वेश्चन फ्रेंड्स आपका, in which state mission 414 campaign has been started to promote voting? मतदान को बढ़ावा देने के लिए किस राज्य में मिशन 414 अभियान शुरू किया गया? इसको शुरू किया गया है हिमाचल प्रदेश में। जानते हैं इसके बारे में है क्या? तो देखिए, the election commission of India has launched mission 414 in Himachal Pradesh to boost voter turnout at 414 polling stations which has less than 60% participation in the last Lok Sabha election. तो यहाँ पे पिछले लोकसभा इलेक्शंस में 60% से भी ज-, कम पार्टिसिपेशन था, तो उसको बढ़ाने के लिए यहाँ पे मिशन 414 को स्टार्ट किया गया है। इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव होगा ये होगा कि ये वोटर्स को एजुकेट करे उनके राइट्स के लिए। नेक्स्ट देखिए, who has been awarded the prestigious Maharashtra Gaurav award? Friends, प्रतिष्ठित महाराष्ट्र गौरव अवार्ड से सम्मानित किया गया है डॉक्टर उमा रेले को। देखिए इनके बारे में बात करें तो डॉक्टर उमा रेले ये हैं कौन? ये प्रिंसिपल हैं नालंदा नृत्य कला महाविद्यालय मुंबई की। इन्हें प्रेस्टिजियस महारत्न, महाराष्ट्र गौरव अवार्ड दिया गया है। ये अवार्ड इन्हें क्यों दिया गया है? तो देखिए इनकी जो कंट्रीब्यूशन है in the field of classical dance specially Bharatanatyam, इसके लिए इन्हें ये अवार्ड दिया गया। Next question, who won the title of Ranji trophy 2024? तो रणजी ट्रॉफी 2024 का खिताब यहाँ पर जीता है मुंबई टीम ने। रणजी ट्रॉफी की बात की जाए फ्रेंड्स तो यहाँ पे देखिए फोर्टी सेकेंड टाइटल था मुंबई क्रिकेट टीम का और रनर अप यहाँ पे विदर्भा रही है। Next, who has become the new chairman of central board of secondary education? तो सी बी एस ई के यहाँ पे नए अध्यक्ष बन गए हैं राहुल सिंह। इन्होंने किसे रिप्लेस किया है? निधि छिब्बर को रिप्लेस किया है। और सी बी एस ई की बात की जाए 1929 में इस्टेब्लिश किया गया है फ्रेंड्स इसको और इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में लोकेटेड है।
Next, who has launched M Yuva scheme to promote entrepreneurship among youth of state? राज्य में युवाओं को उद्यमिता को बढ़ावा देने के लिए किस राज्य सरकार ने एम युवा योजना को शुरू किया है? तो ये शुरू किया गया है उत्तर प्रदेश के द्वारा। एम युवा योजना फ्रेंड्स, इसका फुल फॉर्म देखिए, chief minister youth entrepreneur development campaign. इसका मेन एम क्या है? देखिए, टारगेट रहेगा इसका to create 1 lakh young entrepreneurs by providing interest free loans for project up to 5 lakh per year. तो प्रत्येक वर्ष 5 लाख रुपए तक की परियोजना के लिए ब्याज मुक्त ऋण प्रदान करने 1 लाख युवा उद्यमियों को तैयार करना इसका मुख्य लक्ष्य है। Next, which states Ambaji white marble has been granted GI tag? तो अंबाजी वाइट मार्बल इसका जीआई टैग दिया गया है इनमें से गुजरात को। नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन रहेगा, Tamas Sulyok has become the new president of which country? Friends, ये बन गए हैं नए राष्ट्रपति हंगरी के। हंगरी का कैपिटल क्या है? बुडापेस्ट है और यहाँ की करेंसी क्या है? ये फोरेंट है। पिक्चर आप देख सकते हैं, ये नए प्रेसिडेंट हैं हंगरी के। Next question, who has become the new prime minister of Tuvalu? Tuvalu के नए प्रधानमंत्री फ्रेंड्स यहाँ पे बन गए हैं इनमें से। राइट आंसर है फेलिटी टियो। इसका कैपिटल यहाँ पे क्या है तुवालू का? ये फुनाफुटी है और यहाँ पे करेंसी जो यूज़ की जाती है ये ऑस्ट्रेलियन डॉलर और तुवालुन डॉलर है। Next question, who has been honoured with Maharashtra Bhushan award 2024? Friends, Maharashtra Bhushan award से यहाँ पे नवाजा गया है डॉक्टर प्रदीप महाजन को। नेक्स्ट बढ़ेंगे आगे, which country has topped the medal tally of fourth Khelo India University Games 2024? तो चौथे Khelo India University Games friends इसको जो है टॉप किया है चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी ने। ये इवेंट फ्रेंड्स 17 से लेके 29 फरवरी को ऑर्गेनाइज़ किया गया था गुवाहाटी असम में। इसका मैस्कॉट क्या था? ये अष्टलक्ष्मी था। टॉप 3 यूनिवर्सिटी की बात की जाए तो चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी फर्स्ट रैंक पे, सेकंड पे लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी और थर्ड पे है गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी। अगला question, who has become the brand ambassador of Bharat Petroleum Corporation Limited? तो फ्रेंड्स बीपीसीएल के नए जो ब्रांड एम्बेसडर हैं ये बन गए हैं नीरज चोपड़ा। बीपीसीएल को देखिए, इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है, स्टैब्लिश किया गया 1952 में और इसके चेयरमैन एंड एमडी हैं जी कृष्ण कुमार। अगला question, who has been appointed as the head of parliament security? तो संसद सुरक्षा का प्रमुख यहाँ पे नियुक्त किया गया है इनमें से अनुराग अग्रवाल को। Right answer option number A हो जाएगा। और अनुराग अग्रवाल ने किसको रिप्लेस किया? तो इन्होंने रघुबीर लाल को रिप्लेस किया है। आगे बढ़ते हैं, who has won the Australian Grand Prix 2024? Very very important. तो फ्रेंड्स ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड प्रिक्स ये जीता है कार्लोस सैंज ने।
आगे बढ़ते हैं, Luis Montenegro has become the new prime minister of which country? तो लुइस मॉन्टेनेग्रो ये बन गए हैं फ्रेंड्स नए प्राइम मिनिस्टर इनमें से कहाँ के? करेक्ट आंसर पोर्टुगल के। बात करेंगे पोर्टुगल के बारे में भी, तो देखिए important points. After eight years socialist rule, Luis Montenegro leader of Democratic Alliance becomes the prime minister of Portugal. Portugal का कैपिटल लिस्बन है, करेंसी यूरो है यहाँ के फ्रेंड्स, और यहाँ के प्रेसिडेंट कौन है? ये हैं Marcelo Rebelo de Sousa. Next question, who has translated the first Magahi novel Phool Bahadur into English? तो प्रथम मगही उपन्यास फूल बहादुर का अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया है? इसका अनुवाद किया है फ्रेंड्स अभय के ने। आगे बढ़ते हैं next, which space agencies Gaia दूरबीन यानी Gaia telescope has discovered two ancient streams of stars named Shiva and Shakti in March 2024। तो मार्च 2024 में किस अंतरिक्ष एजेंसी ने गया दूरबीन ने शिव और शक्ति नामक तारों की दो प्राचीन धाराओं की खोज की है? तो ये किया है friends E S A. E S A क्या है? यूरोप की ये स्पेस एजेंसी है, इसने इसकी खोज की है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को देखिए तो जर्मनी में हीडलबर्ग में Max Planck Institute for Astronomy की ख्याति मल्हान के नेतृत्व में इन प्राचीन संरचनाओं की खोज की गई है। Next question, in March 2024 the Indian Space Research Organisation has successfully tested the landing mission of reusable launch vehicle. What name has it been given? March 2024 में फ्रेंड्स यहाँ पे इसरो ने जो है रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल के लैंडिंग मिशन की सफल टेस्टिंग की थी। आपको इसका नाम बताना है, तो इसका नाम दिया गया था पुष्पक। तो इसके बारे में भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस कर लेते हैं। ISRO has successfully tested landing mission of its reusable launch vehicle named Pushpak from aeronautical test range at Challakere Karnataka. तो ये जो है, जो ये टेस्ट था ये चलाकेरे कर्नाटका में किया गया था। This was the third landing mission of reusable launch vehicle. तो ये थर्ड लैंडिंग मिशन था आर एल वी का। अगला क्वेश्चन रहेगा देखिए फ्रेंड्स आपका, who has become the new director general of All India Radio? तो ऑल इंडिया रेडियो की यहाँ पे नई डायरेक्टर जनरल कौन बन गई हैं? ये बन गई हैं Moushumi Chakraborty. Moushumi Chakraborty will assume her post in April. तो ये अप्रैल से जो है इस पोस्ट को अज्यूम करेंगी। अगला question, in March 2024 researchers have discovered the largest volcano on Mars, what has it been named? तो रिसर्चर्स ने डिस्कवर किया है लार्जेस्ट वॉल्केनो मार्स में, इसका नाम क्या रखा गया है? इसका नाम रखा गया है नॉक्टस वॉल्केनो।
नेक्स्ट क्वेश्चन, उससे पहले देखिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। तो वॉल्केनो जिसका नाम नॉक्टिस रखा गया है, ये 29,600 फीट हाई है और ये 450 किलोमीटर्स वाइड है। This huge volcano is located just south of equator of Mars within the eastern Noctis Labyrinthus region, hence it is also named Noctis. तो ये जो है इस रीजन के बगल में लोकेटेड है, इसीलिए इसका नाम जो है नॉक्टिस रखा गया। अगला question, who has won the title of Bahrain Grand Prix in March 2024? तो बहरीन ग्रैंड प्रिक्स को यहाँ पे जीता है मैक्स वर्स्टैपन ने, और मैक्स वर्स्टैपन जो है ये रेड बुल के ड्राइवर हैं। देखिए अगला question, which country has tested its first laser weapon Dragon Fire in March 2024? तो ला-, फर्स्ट लेज़र वेपन आपको बताना है किस कंट्री का है जिसका नाम ड्रैगन फायर रखा गया है, तो ये है यूनाइटेड किंगडम का। जानेंगे इसके बारे में तो देखिए Britain's defence ministry tested its first laser weapon on March 11, it has been named Dragon Fire. तो इन्होंने इसका नाम रखा है Dragon Fire. It has been told by the British Defence Ministry that this low cost weapon is going to replace the missile in the coming time. तो ये बताया गया कि यहाँ पे ये वेपन जो है ना मिसाइल को जो है रिप्लेस करेगा आने वाले समय में। Next, which portal has been launched by Prime Minister Narendra Modi to empower marginalised communities? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने यहाँ पे हाशियों पर रहने वाले समुदायों को सशक्त बनाने के हेतु किस पोर्टल को लॉन्च किया है? तो इन्होंने लॉन्च किया है पीएम सूरज को। इसके बारे में जानते हैं तो इसको लॉन्च किया गया Ministry of Social Justice and Empowerment के द्वारा। और देखिए इसका फुल फॉर्म क्या है, इसका फुल फॉर्म है प्रधानमंत्री सोशल अपलिफ्टमेंट एंड रोजगार आधार जन कल्याण नेशनल पोर्टल, जो फोकस करेगा loan assistance for unprivileged entrepreneurs. Next question की तरफ बढ़ेंगे, which country has become the world's first top arms importer according to SIPRI in March 2024? तो देखिए फ्रेंड्स, आपको बताना है कि मार्च 2024 में सिप्री द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार कौन सा देश दुनिया का शीर्ष हथियार आयातक बना है? तो ये बन गया है इंडिया। तो यहाँ पर टॉप थ्री कंट्रीज़ की बात की जाए तो आता है इंडिया, सऊदी अरब और कतर। इस रिपोर्ट को दिया जाता है by Stockholm International Peace Research Institute SIPRI. इसका हेडक्वार्टर स्टॉकहोम स्वीडन में है और इसको स्टैब्लिश किया गया है सिक्स मई nineteen nine, nineteen sixty six को। अगला question, ICC player of the month for month of February कौन बन गए हैं? तो friends, ICC player of the month February month के लिए यहाँ पर बन गए हैं, देखिए एनाबेल सदरलैंड और Yashasvi Jaiswal, both A and B right answer है। Next, which state government has launch Ningal Nalma scheme to review the implementation of welfare programme? तो जो भी वेलफेयर स्कीम्स लॉन्च किए जाते हैं गवर्नमेंट के द्वारा, उसको रिव्यू करने के लिए एक और स्कीम को लॉन्च किया गया है, इसका नाम है निंगाल नालमा।
आपको बताना है ये किस स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है। तो इसको लॉन्च किया गया है तमिलनाडु की गवर्नमेंट के द्वारा। बात करें इसके बारे में, नींगाल नालमा ये तमिलनाडु की गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है, जिसका मीनिंग इंग्लिश में आप कह सकते हैं आर यू वेल होता है। ये एक बेनिफिशरी आउटरीच प्रोग्राम है और इसका मेन एम यही होगा कि ये मेजर जो भी स्कीम्स होती हैं और पब्लिक ग्रीवियंसेस यानी जो भी शिकायतें होती हैं उसको ये रिव्यू करेगा और फिनिश करेगा, यानी कि ठीक करने की कोशिश करेगा। अगला question, who has written the book named Ram Vilas Paswan the weather vane of Indian politics? तो देखिए Ram Vilas Paswan the weather vane of Indian politics, इस पुस्तक को जो है लिखा गया है शोभना के नायर के द्वारा। अगला, in which state has prime minister Narendra Modi inaugurated Kochrab Ashram in March 2024? तो कोचराब आश्रम को फ्रेंड्स प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात में इनॉग्रेट किया है। कोचराब आश्रम क्या है, इसको स्टैब्लिश किया गया था गांधी जी के द्वारा मई 25 1915 को, जब वो साउथ अफ्रीका से रिटर्न आए थे। तो ये फर्स्ट आश्रम था जो कि उनके द्वारा स्टैब्लिश किया गया था। जून two thousand seven, nineteen seventeen seventeen में क्या हुआ था, the ashram was shifted to a barren land on the banks of Sabarmati river. तो 17 जून 1917 को आश्रम को साबरमती नदी के तट पर एक बंजर भूमि पर स्थानांतरित कर दिया गया था। Next, where is the naval exercise Cutlass Express organised in March? तो कटलेस एक्सप्रेस ये एक नेवल एक्सरसाइज है, इसको ऑर्गेनाइज किया गया है सेशल्स में। देखिए ये इवेंट हुआ है 26 फरवरी से लेके 8 मार्च को और ये फ्रेंड्स इनॉग्रेट किया गया था Wavel Ramkalawan president of Seychelles के द्वारा। इसके साथ फ्रेंड्स इंडिया की तरफ से रिप्रेजेंट किया इंडियन नेवी की तरफ से आईएनएस तीर ने, जो कि लीड शिप है फर्स्ट ट्रेनिंग स्क्वाड्रन का। Next question, who won the first prize in the fifth national youth parliament festival? तो फ्रेंड्स यहाँ पे first prize fifth national youth parliament festival में जीता है right answer option number D Yatin Bhaskar Duggal ने। अगला question, in which state has India's first national dolphin research centre been inaugurated? तो इंडिया का पहला नेशनल डॉल्फिन रिसर्च सेंटर जो है ना इनॉग्रेट किया गया है पटना बिहार में। फ्रेंड्स देखिए इसका ऑब्जेक्टिव रहेगा to assist scientist and researcher in comprehensively studying the Ganga dolphin. तो गंगा डॉल्फिन के बारे में स्टडी करने के लिए असिस्ट करेगा डिफरेंट साइंटिस्ट और रिसर्चर्स को। इसको स्टैब्लिश किया गया है 4400 स्क्वायर मीटर लैंड में पटना यूनिवर्सिटी के अंदर और ये जो है गंगा रिवर से 200 मीटर की दूरी पर है। Next, which country won the first UEFA women's national football league title? तो ये जीता है फ्रेंड्स स्पेन ने। यहाँ पे विनर स्पेन रही है, रनर अप फ्रांस रही है और होस्ट इसको स्पेन ने किया था। यूईएफए की बात की जाए तो ये union of European football associations है। फॉर्म किया गया है 15 जून 1954 को, हेडक्वार्टर न्योन स्विट्ज़रलैंड में है और इसके चेयरमैन कौन है, ये है अलेक्जेंडर कैफरीन।
Next, who has become the first female sniper of Border Security Force? तो सीमा सुरक्षा बल की पहली महिला स्नाइपर ये बन गई है फ्रेंड्स सुमन कुमारी। अगला question, which state's famous Cuttack Rupa Tarkashi silver filigree has got the GI tag? तो कटक रूपा तरकाशी का जीआई टैग दिया गया है उड़ीसा को। अगला question, who has become the twenty fourth prime minister of Pakistan? तो चौबीसवें प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान के फ्रेंड्स बन गए हैं शहबाज शरीफ। नेक्स्ट देखिए, who has written the book Swallowing the Sun? Swallowing the Sun इस बुक को फ्रेंड्स लिखा गया है लक्ष्मी मुरुदेश्वर पुरी के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, Samudra Lakshman 2024 exercise been organised between India and which country? तो फ्रेंड्स इसको ऑर्गेनाइज किया गया बिटवीन इंडिया एंड मलेशिया। ये जो है एक्सरसाइज ये ऑर्गेनाइज किया गया था विशाखापट्टनम में। ओके, यहाँ पर देखिए विशाखापट्टनम इसका वेन्यू था। फरवरी 28 से लेके मार्च 2 तक इसको ऑर्गेनाइज किया गया। थर्ड एडिशन था इसका। इसके साथ यहाँ पे Indian naval ship Kiltan and Royal Malaysian ship के के डी लिक्विड इसमें पार्टिसिपेट कर रही थी। नेक्स्ट देखिए, where is International Gita Mahotsav organised in March? तो इंटरनेशनल गीता महोत्सव ये ऑर्गेनाइज किया गया कोलंबो श्रीलंका में। Next, where has Adani Group launched South Asia's largest ammunition and missile complex? तो अडानी ग्रुप ने दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा गोला बारूद और मिसाइल कॉम्प्लेक्स कहाँ पर लॉन्च किया है? इसको इन्होंने लॉन्च किया है कानपुर उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट रहेगा, which country has become the first country to join India's Jan Aushadhi Yojana? Very important. तो कौन सा देश भारत की जन औषधि योजना में जुड़ने वाला पहला देश बन गया है? फ्रेंड्स ये बन गया है मॉरिशस। अगला question, in which country will the ninth women's cricket T twenty Asia Cup be organised in July 2024? Friends जुलाई में जो है नौवां women's cricket T twenty Asia Cup होने वाला है। आपको बताना है ये किस कंट्री में होस्ट किया जाएगा। तो इसको होस्ट किया जाने वाला है श्रीलंका में। आगे बढ़ते हैं, which organisation has launched Saksham app for transportation facilities for disabled person and elderly in voting? तो वोटिंग के समय पर जो है विकलांग व्यक्तियों को और बुजुर्गों को परिवहन सुविधाओं के लिए किस संगठन ने सक्षम ऐप को लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया गया है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा। देखिए इलेक्शन कमीशन ने अनाउंस किया है कि जो भी वोटर्स होंगे अबव 85 ईयर्स और जो भी पर्सन होंगे डिसेबिलिटीज़ के साथ 40% बेंचमार्क डिसेबिलिटी, वो घर से वोट कर सकते हैं। Twenty fifth chief election commissioner कौन है? राजीव कुमार हैं। और इलेक्शन कमिश्नर्स कौन है? ज्ञानेश कुमार और सुखबीर सिंह संधू। तो इन दोनों को हाल ही में अपॉइंट किया गया है। अगला question, who has been honoured with Global Inequality Award 2024? तो ग्लोबल इनइक्वालिटी अवार्ड से सम्मानित किया गया है बीना अग्रवाल और जेम्स के बॉयज़ को। Right answer option number D है, बोथ ए एंड बी। अगला क्वेश्चन देखिए, Prabowo Subianto has been elected as the new president of which country? तो फ्रेंड्स ये बन गए हैं नए प्रेसिडेंट इंडोनेशिया के। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है।
आगे बढ़ेंगे, exercise Tiger Trump Trump 24 has been organised between India and which country? तो एक्सरसाइज है जिसका नाम है देखिए टाइगर ट्रम्प 2024, इसको ऑर्गेनाइज किया गया between India and America. Next रहेगा who has become the first black leader of the European country Wales. तो यूरोपीय देश वेल्स के पहले ब्लैक लीडर जो हैं यहाँ पर बन गए हैं फ्रेंड्स वॉन गेथिंग। चलिए इसके बारे में देखिए important points. Vaughan Gething has become the first minister of Wales and also the first black person to lead an European country. Vaughan Gething is affiliated with the Welsh Labour Party. तो ये वेल्श लेबर पार्टी से आते हैं। ओके, चलिए अगला question, which great Indian billiards player has been included in the hall of fame of World Billiards Museum? यहाँ पर आपको बताना है कि भारत के किस महान बिलियर्ड्स खिलाड़ी को वर्ल्ड बिलियर्ड्स म्यूजियम में हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर शामिल किया गया है पंकज अडवाणी को। Next, who has been honoured with Diana Memorial Award? तो ये दिया गया है इनमें से राइट आंसर हो जाएगा उदय भाटिया और मानसी गुप्ता को। Both A and B friends इसका राइट आंसर है। अगला question, where has Indian Army formed its first squadron to operate the newly acquired AH-64E Apache attack helicopters? Correct answer option number C, Jodhpur, Rajasthan. देखिए इसके बारे में, the squadron was formed in the presence of Director General of Indian Army Aviation Lieutenant General Ajay Suri and Boeing officials. ठीक है, और इसके साथ याद रखिएगा कि Indian Air Force is currently operating 22 Apache AH-64 combat helicopters. Next रहेगा Agray and Akshay launched in March 2024 is related to. तो अग्रे और अक्षय ये है क्या फ्रेंड्स? तो देखिए ये एंटी सबमरीन वारफेयर शिप है। बात करें इसके बारे में तो देखिए डिफेंस मिनिस्ट्री ने यहाँ पे रक्षा मंत्रालय ने भारतीय नौसेना के पनडुब्बी रोधी अभियानों को बढ़ावा देने के लिए दो जहाज़ों जैसे कि जो नाम है अग्रे और अक्षय को लॉन्च किया है। इन जहाज़ों को Garden Reach Ship Builders and Engineers Limited द्वारा निर्मित किया गया है। अगला question, which organisation has launched Know Your Candidate app in March 2024? तो नो योर कैंडिडेट ऐप को लॉन्च किया गया है यहाँ पे इलेक्शन कमीशन के द्वारा। चलिए आगे बढ़ेंगे friends, which university has honoured President Murmu with the honorary degree of Doctor of Civil Law in March? तो डॉक्टर ऑफ सिविल लॉ से प्रेसिडेंट मुर्मू जी को नवाजा है यूनिवर्सिटी ऑफ मॉरिशस ने। आगे बढ़ते हैं, where will North India's first government homeopathic college be established in March 2024? तो यहाँ पे देखिए उत्तर भारत का पहला सरकारी होम्योपैथिक कॉलेज इसको स्थापित किया जाएगा जम्मू एंड कश्मीर में।
Next, who has launched the fifth edition of Jal Shakti Abhiyan catch the rain campaign? तो देखिए जल शक्ति अभियान यहाँ पे जिसका फिफ्थ एडिशन है कैच द रेन कैंपेन, इसको कौन लॉन्च कर रहा है? इसको लॉन्च किया है फ्रेंड्स गजेंद्र सिंह शेखावत ने। तो देखिए यूनियन जल शक्ति मिनिस्टर है गजेंद्र सिंह शेखावत, इन्होंने इसे इनॉग्रेट किया और इसका टॉपिक क्या था? Water power through women power. इसको लॉन्च किया गया in collaboration with department of drinking water and sanitation. इसका ऑब्जेक्टिव क्या होगा? इसका ऑब्जेक्टिव होगा अवेयरनेस रेज करना और प्रमोट करना सस्टेनेबल वाटर प्रैक्टिसेस को। अगला क्वेश्चन देखिए friends, in which state has Larsen and Toubro launched its first indigenously manufactured hydrogen electrolyser? तो लार्सन एंड टर्बो ने किस राज्य में अपना पहला स्वदेश निर्मित हाइड्रोजन इलेक्ट्रोलाइजर शुरू किया है? तो इसको लॉन्च किया गया है हजीरा, गुजरात में। बात कर लेते हैं इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। तो देखिए ये क्या करेगा, दो मेगावाट तक विस्तार की क्षमता के साथ एक मेगावाट की मजबूत बिजली का उत्पादन करना है। इसके साथ इसका जो इस इलेक्ट्रोलाइजर का कैरेक्टर है कि ये अपनी दक्षता और उत्पादकता को प्रदर्शित करते हुए 200 N M per hour hydrogen का उत्पादन करने में सक्षम होगा। Next question, where is the fifty fourth session of Codex committee on food hygiene been organised? तो कोडेक्स कमेटी का फिफ्थ एडिशन कहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया है? इसको ऑर्गेनाइज किया गया है फ्रेंड्स नायरोबी, केनिया में। यहाँ पे देखिए ये इवेंट मार्च 11 से मार्च 15 तक हुआ था, सेशन फिफ्टी फोर्थ था और ये मीटिंग जो है कहाँ पे हुआ है? केनिया में हुआ है पहली बार। अगला question, who has been honoured with the beauty with a purpose humanitarian award in the seventy first Miss World pageant? तो beauty with purpose humanitarian award ये दिया गया है फ्रेंड्स नीता अंबानी को। आगे बढ़ेंगे, which organisation has developed very short range air defence system? तो इसको लॉन्च किया गया है डीआरडीओ के द्वारा। देखिए friends, very short range air defence system जो है ये has been tested from a ground based portable launcher और इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या होगा? To intercept high speed unmanned aerial targets under various interception scenario. तो विभिन्न अवरोधन परिदृश्यों के तहत उच्च गति वाले मानव रहित हवाई लक्ष्यों को रोकना, ये इसका मुख्य उद्देश्य है। अगला देखिए, who has been honoured with India UK achievers award by the National Indian Students and Alumni Union UK? Right answer Zoya Akhtar and Asma Khan, option number C both A and B इसका राइट आंसर है। देखिए फेमस फिल्म मेकर हैं जोया अख्तर और ब्रिटिश इंडियन शेफ हैं आसमा खान, इन्हें ऑनर किया गया है annual India UK achievers award, कहाँ पर? लंदन में। इसका ऑब्जेक्टिव क्या होता है? To celebrate bilateral educational relation between two country. ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट देखिए, who has become the first Indian to receive honorary knighthood by King Charles three? इसका right answer option number B Sunil Bharti Mittal.
अगला क्वेश्चन रहेगा, according to Hurun India thirteenth Hurun global rich list report released in March, which city has topped the Asian billionaire capital? तो ये यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा मुंबई। देखिए इस रिपोर्ट को दिया गया हुरून ग्लोबल के द्वारा, जिसको 1999 में इस्टेब्लिश किया गया। इसका हेडक्वार्टर शंघाई चाइना में है और इसका एडिशन क्या था, ये जो रिपोर्ट है इसका थर्टींथ एडिशन यहाँ पे दिया गया। टॉप थ्री सिटीज़ में थी मुंबई, बीजिंग और शंघाई। नेक्स्ट देखिए, Chandrayaan three landing site has been recognised by International Astronomical Union, what was its name? तो चंद्रयान थ्री की लैंडिंग साइट का नाम क्या रखा गया है? इसका नाम रखा गया है शिव शक्ति पॉइंट। देखिए friends, prime minister Narendra Modi ji ने इसका नाम जो है अगस्त में अनाउंस किया था शिव शक्ति पॉइंट, जब चंद्रयान थ्री सक्सेसफुली लैंड हो गया था। ये कब लॉन्च किया गया था चंद्रयान थ्री? फोर्टीन जुलाई को लॉन्च किया गया था। किस रॉकेट से लॉन्च किया गया? L V M three M four से लॉन्च किया गया। कहाँ से लॉन्च किया गया? सतीश धवन स्पेस सेंटर श्रीहरिकोटा से लॉन्च किया गया था। लैंडर का नाम विक्रम था और रोवर का नाम प्रज्ञान रोवर था। Next question, in which country one forty eight inter parliamentary union meeting has been organised? तो देखिए one forty eight edition inter parliamentary union का ये ऑर्गेनाइज किया गया था जिनेवा स्विट्ज़रलैंड में। तो इंडिया की तरफ से किसने रिप्रेजेंट किया है? हरिवंश नारायण सिंह, जो कि डेप्यूटी चेयरमैन है राज्यसभा के, इन्होंने रिप्रेजेंट किया। The delegation participating in the event on the sidelines of this meeting will raise issues such as parliamentary diplomacy and building bridges for peace and understanding. तो यहाँ पर किस चीज़ की बात की जाती है? यहाँ पे इशूज़ रेज किए जाते हैं जो भी पार्लियामेंट में होने वाले डिप्लोमेसी होती हैं और पीस और अंडरस्टैंडिंग के लिए यहाँ पे इसके बारे में डिस्कशंस किए जाते हैं। अगला question, in which country has prime minister Narendra Modi inaugurated a state of art medical facility in March? इसको यहाँ पे इनॉग्रेट किया गया है फ्रेंड्स थिम्फू भूटान में। देखिए बात करें तो prime minister Narendra Modi and Bhutanese prime minister Tshering Tobgay have jointly inaugurated modern hospital in Thimphu, the capital of Bhutan. A state of art facility with 150 bed with which was built with Indian assistance. तो यहाँ पे स्टेट ऑफ आर्ट फैसिलिटी को बिल्ड किया गया है 150 बेड्स के साथ, इंडिया की असिस्टेंस के साथ। अगला question, which player has been honoured with Bob Jones award by U N U S G A? तो फ्रेंड्स यहाँ पे बॉब जोन्स अवार्ड दिया गया है टाइगर वुड्स को। अगला question, which state has launched India's first government owned O T T platform space C space? तो किस राज्य द्वारा भारत का पहला सरकारी स्वामित्व वाला ओ टी टी प्लेटफॉर्म जिसका नाम सी स्पेस रखा गया है लॉन्च किया गया है? ये लॉन्च किया गया है केरला के द्वारा। इसका मेन एम क्या होगा? तो देखिए, to provide meaningful information to the people and take advantage of the vast opportunity of the sector. तो यहाँ पे लोगों को सार्थक जानकारी प्रदान करना और क्षेत्र के विश-, विशाल अवसरों का लाभ उठाना इसका मेन मकसद है। इसका इनॉग्रेशन किया केरला के चीफ मिनिस्टर पिनरई विजयन ने, कहाँ पर? कैराली थिएटर में। और इसको जो है इसकी अध्यक्षता की थी ministry of cultural affairs Saji Cherian ने।
Next question, which mission has been approved by Union Cabinet in March to promote AI innovation ecosystem in India for next 5 years? Correct answer India AI mission. तो इसको जो है अप्रूव किया गया है। इसका मेन मकसद क्या होगा? To promote innovation in artificial intelligence through public private partnership. तो सार्वजनिक निजी भागीदारी के माध्यम से एआई के नवाचार को बढ़ावा देना इसका मेन एम है। AI innovation centre to be set up across the country to accelerate AI ecosystem. अगला question, doctors of which country have successfully transplanted a pig's kidney into human for the first time? तो किस देश के डॉक्टरों ने पहली बार इंसान में सुअर की किडनी का सफल प्रत्यारोपण किया है? Right answer America. देखिए, Massachusetts General Hospital in US has successfully performed this first transplant of a genetically modified pig kidney into living human, human Rick Slayman, a significant achievement in medical history. तो इस हॉस्पिटल ने जो है ये सक्सेसफुली परफॉर्म किया, जहाँ पर इन्होंने जेनेटिकली, जेनेटिकली मॉडिफाइड पिग के किडनी को एक लिविंग ह्यूमन के अंदर प्लेस किया है। फ्रेंड्स, अगला question, in March 2024 researcher have discovered a new species of isopod in the deep sea of the coast of Kerala. It has been named after which organisation? तो इसका नाम रखा गया है इसरो के नाम पर। देखिए, name of the new species of isopod जो है ये रखा गया है ब्रूसेथावा इसरो। और इसके साथ इसरो की बात की जाए, बेंगलुरु में हेडक्वार्टर है, स्टैब्लिश किया गया 1969 में। और फ्रेंड्स इसके चेयरमैन कौन है? ये एस सोमनाथ हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए, which app has been developed by Vikram Sarabhai Space Centre to assist astronaut during Gaganyaan space flight mission? तो गगनयान अंतरिक्ष उड़ान मिशन के दौरान अंतरिक्ष यात्रियों की सहायता के लिए विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र द्वारा कौन सा ऐप विकसित किया गया है? तो यहाँ पे सखी ऐप को विकसित किया गया है। इसका फुल फॉर्म क्या है? इसका फुल फॉर्म है space borne assistant and knowledge hub for crew interaction. इसका पर्पस क्या होगा? तो Sakhi provides astronaut with digital access to technical documents and training manuals, eliminating the need for cumbersome manual documentation. तो इससे क्या होगा, ये जो भी डॉक्यूमेंट्स होते हैं, टेक्निकल डॉक्यूमेंट्स, ट्रेनिंग मैनुअल्स को ये डिजिटली एक्सेस कर सकते हैं इस ऐप के through. Right, next question, which space company has launched methane sat to monitor polluting oil and gas sites? Correct answer है friends option number D, SpaceX America. देखिए मीथेन सैट क्या है? Methane sat orbits the earth 15 times a day and monitor 300 targets globally. तो ये 15 बार जो है अर्थ का चक्कर लगाता है, परिक्रमा करता है और वैश्विक स्तर पर 300 लक्ष्यों की निगरानी करता है। तो पृथ्वी से 300 मील ऊपर स्थित ये मीथेन रिसाव का सटीक पता लगाता है। तो जो भी मीथेन लीक्स होती हैं उसके बारे में ये पता करता है। फ्रेंड्स आपका अगला question, which state government has launched Indira Gandhi Pyari Behna Sukh Samman Nidhi Yojana with the aim of empowering women?
तो महिलाओं को सशक्त बनाने के उद्देश्य से किस राज्य सरकार ने इंदिरा गांधी प्यारी बहना सुख सम्मान निधि योजना को शुरू किया है? तो इसको शुरू किया गया है हिमाचल प्रदेश के द्वारा। देखिए इसके बारे में इस स्कीम के अंदर में क्या होगा। इस योजना के तहत पात्र महिलाओं को 1500 का मासिक वजीफ़ा मिलेगा, जो 800 करोड़ के वार्षिक व्यय के बराबर होगा। इस पहल का लक्ष्य 5 लाख से अधिक महिलाओं को कवर करना है, जिससे उन्हें आवश्यक वित्तीय सहायता प्रदान की जा सके। Next, which country has decided to participate in the Miss Universe contest for the first time? तो पहली बार कौन सा देश है जो मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता में भाग लेने का मतलब ये पार्टिसिपेट करने वाला है? तो ये है फ्रेंड्स सऊदी अरब। चलिए साथ में आगे बढ़ेंगे, इसके बारे में देखिए। 27 ईयर ओल्ड मॉडल है Rumy Alqahtani will be the country's first participant in the international competition. तो ये पार्टिसिपेट करने वाली हैं। She will represent Saudi Arabia at the Miss Universe pageant. इसके साथ फ्रेंड्स मिस यूनिवर्स पेजेंट को जो है 2024 में ऑर्गेनाइज किया जाएगा मेक्सिको में। Next, with which South American country has India participated in two plus two talks for the first time? Correct answer है यहाँ पे ब्राज़ील। देखिए इसके बारे में भारत तथा ब्राज़ील ने प्रमुख क्षेत्रों के सहयोग पर चर्चा करते हेतु अपनी पहली दो प्लस दो रक्षा और विदेश मंत्री स्तरीय वार्ता आयोजित की है। और इसमें ये लोग क्या बात करते हैं, तो इसमें ये लोग डिस्कस करते हैं वेरियस सेक्टर्स जैसे कि energy, minerals, technology, counter terrorism, इनके बारे में यहाँ पे बात की जाती है। Next, who has become the first Indian to win the men single title in W T T Frieder Beirut table tennis tournament held in Lebanon? तो ये जीता है फ्रेंड्स जी साथियान ने। देखिए इन्होंने विन किया है और इन्होंने डिफीट किया है मानव विकास ठक्कर को। वुमेन सिंगल की विनर कौन है? ये है जिया लियान नी जो कि चाइना से हैं, और मिक्स्ड डबल विनर्स कौन है? दिया चिताले और मानुष साहा। नेक्स्ट रहेगा who has been honoured with the Aviation Week Laureates Award for his remarkable achievements in Chandrayaan three mission. तो देखिए एविएशन वीक लॉरेट्स अवार्ड से यहाँ पे नवाजा गया है फ्रेंड्स इसरो को। इसके साथ इस अवार्ड को किसने लिया है? In on the behalf of ISRO इस अवार्ड को लिया गया है साई प्रिया रंगनाथ के द्वारा, जो कि डेप्यूटी एम्बेसडर हैं इंडियन एम्बेसी की in America. Next, according to sixth annual world air quality report, which has become the most polluted metropolitan area globally? तो ये बन गया है फ्रेंड्स बेगूसराय बिहार। तो देखिए इसके बारे में top three most polluted countries कौन सी है? बांग्लादेश, पाकिस्तान और इंडिया। यहाँ पे ध्यान रखिए कि which city has been given the status of world's most polluted capital, तो ये दिया गया है न्यू दिल्ली को, वो भी चौथी बार। ठीक है, 2018 से लगातार चौथी बार नई दिल्ली को ये बताया गया है कि ये वर्ल्ड मोस्ट पॉल्यूटेड कैपिटल है।
अगला question friends, in which city the Formula four car racing event has been organised for first time in India? तो इसको पहली बार इंडिया में श्रीनगर जम्मू कश्मीर में ऑर्गेनाइज किया गया है। देखिए फ्रेंड्स, इसको ऑर्गेनाइज किया गया federation of motor clubs of India के द्वारा और इसको डल लेक के जो बैंक्स है वहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया। To participate in Formula four racing event the minimum age should be fifteen year. तो इसमें पार्टिसिपेट करने के लिए मिनिमम एज कितनी होनी चाहिए? फिफ्टीन ईयर्स होनी चाहिए। आपका अगला क्वेश्चन रहेगा फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए, which president of United Nations climate change conference has been honoured with CERAWeek leadership award? तो फ्रेंड्स ये अवार्ड दिया गया है इनमें से राइट आंसर है सुल्तान अल जबेर को। Next question, where has third summit 2024 has been organised for democracy? इसको ऑर्गेनाइज किया गया साउथ कोरिया में। कब से कब तक? 18 से 20 मार्च तक हुआ था साउथ कोरिया में। एडिशन थर्ड था फ्रेंड्स और इसका इनॉग्रेशन किया था यू सोक योल ने, जो कि साउथ कोरिया के प्रेसिडेंट हैं। Next question, in which state और union territory has India's first future lab centre been inaugurated? तो देखिए किस राज्य या यूनियन टेरिटरी में भारत का पहला फ्यूचर लैब सेंटर का उद्घाटन किया गया? इसका उद्घाटन तिरुवनंतपुरम केरला में किया गया है। तो फ्रेंड्स मार्च तेरह को हमारे यूनियन मिनिस्टर राजीव चंद्रशेखर, इन्होंने इंडिया का पहला फ्यूचर लैब्स को लॉन्च किया सी डैक तिरुवनंतपुरम में। इसके साथ इसका नाम रखा गया centre for semiconductor chips and system for strategic electronics. आगे बढ़ेंगे फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देखिएगा आपका, Vladimir Putin has become the president of which country for fifth time? तो फ्रेंड्स पांचवी बार ये बन गए हैं प्रेसिडेंट ऑफ रशिया। अगला question, who has become the new chief information commissioner of Uttar Pradesh? तो फ्रेंड्स उत्तर प्रदेश के नए चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर यहाँ पे बन गए हैं राजकुमार विश्वकर्मा। अगला रहेगा, who has been appointed as new Lokayukta of Madhya Pradesh? तो ये बन गए हैं सत्येंद्र सिंह। तो इन्होंने रिप्लेस किया है जस्टिस नरेश कुमार गुप्ता को, जिनका टेन्योर जो है अक्टूबर 17 को एंड हो चुका है। Next, India has stopped the water going to Pakistan by building a dam on Ravi river. What is the name of the dam? तो फ्रेंड्स इस डैम का जो नाम है ये है Shahpur Kandi dam. Next question friends, और आपका ये लास्ट क्वेश्चन है, who has been appointed co chairman of International Hockey Federation athlete panel? तो यहाँ पे देखिए co chairman of International Hockey Federation बन गए हैं पी आर श्रीजेश। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये हो गए आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट सारे क्वेश्चंस। मैंने यहाँ पे आपको सारे क्वेश्चन विद एक्स्ट्रा पॉइंट्स बता दिए हैं जो भी आपके एग्जाम में आ सकते हैं। इसके साथ अगर आपने वीडियो को अच्छे से देख लिया है तो आपका टेस्ट क्वेश्चन आता है। पहला क्वेश्चन है, who has taken oath as the eleventh chief minister of Haryana in March? तो मार्च में ग्यारहवें चीफ मिनिस्टर हरियाणा के कौन बने हैं, ये आपको हमें कमेंट करके बताना है। एक और क्वेश्चन है आपका, in which state has prime minister Narendra Modi inaugurated world's longest bi lane tunnel Sela tunnel?
तो सेला टनल को कहाँ पे इनॉग्रेट किया गया है ये भी आपको हमें कमेंट करके बताना है। तो ये दोनों आपके टेस्ट क्वेश्चन होंगे जिसका आंसर आप हमें कमेंट करके बताएं। साथ में फ्रेंड्स मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ, फिर से बताना चाहूँगी हमारे पेड पीडीएफ के वेबसाइट के बारे में। ये है W W W dot Ravi books P D F dot com. Friends यहाँ पर आपको Ravi Sir की जीके और Current Affairs की जो पीडीएफ्स है ना, हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों में मिल जाएगी। और जैसे मैंने आपको बताया, यहाँ पर आपको जो Monthly Current Affairs है जनवरी और फरवरी का, ये भी मिल जाएगा, जो आपके अपकमिंग एग्जाम्स के लिए काफ़ी बेनिफिशियल है। तो अगर आप चाहें तो इस वेबसाइट से जाके आप इसे बाय कर सकते हैं। ओके, चलिए ये था फ्रेंड्स हमारा आज का लास्ट स्लाइड। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा। और ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए thank you and have a nice day.